जी नमस्कार साथियों, रात के नौ बज चुके हैं और मैं आपका मित्र, मैं आपका साथी, मैं आपका सहपाठी हिमांशु सूर्यकांत TRIPATHI आप सभी मित्रों का, आप सभी स्वजनों, आप सभी सहपाठियों का हार्दिक स्वागत, खास करके एक विशेष कक्षा में। और ये कक्षा आप सभी साथी जानते होंगे, जितने नए साथी होंगे उनको मैं बता दूं, बीते दिनों से हमने ghatna chakra purvavlokan की जो बुक है उसको समरी कराना, यानी उसकी समरी कराने का एक प्रकार का स्टार्टिंग शुरुआत प्रयास किया है, जिसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से मैंने आधुनिक भारत का इतिहास हम लोगों ने पढ़ना स्टार्ट किया है, जिसमें आज के क्रम में, यानी बीते दिन आपने पढ़ा था गांधी इरविन समझौते के विषय में उन्नीस सौ इकतीस, और आज आप पढ़ने जा रहे हैं कांग्रेस का कराची में जो अधिवेशन हो रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट अधिवेशन है ये। क्यों? यानी कांग्रेस के अधिवेशन से तो वनडे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे अधिवेशन हैं जो इतने ज़्यादा जरूरी जिन्हें आप बिना पढ़े और बिना रटे आप परीक्षा में जाएंगे ही नहीं। यानी सारे पढ़ने तो आपके लिए ज़रूरी है ही हैं, लेकिन कई ऐसे हैं जो एकदम रटे होने चाहिए आपको, क्योंकि सबसे बेसिक इतिहास का सेक्टर अगर कहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है हर परीक्षा में तो ये वाला टॉपिक कांग्रेस का अधिवेशन वहां से तो पूछ ही लिया जाता है। ठीक बात है ना साथियों? अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए, चैनल को अब भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो बिना देर किए मैं कह रहा हूं आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्यों? क्योंकि ये यात्रा अगले कुछ देर तक होने वाली है। बहुत बड़ा आज का सेशन नहीं होगा, लेकिन मैं कह रहा हूं कि अगर आप जुड़ गए हैं सेशन से तो आप सेशन को सबसे पहले आप लाइक कर लीजिएगा वीडियो। ठीक बात है ना साथियों? स्टार्ट करते हैं एक ध्येय वाक्य से। आज का ध्येय वाक्य अपने आप ही क्या किया कीजिए, चैनल ओपन किया करिए, उसके बाद में कम्युनिटी टैब, टैब पे जाया करिए। वैसे भी कई विद्यार्थी ऐसे हैं जो कहते हैं सर नोटिफिकेशन नहीं मिल पाता है, तो आप यूट्यूब पे जब अपना चैनल का नाम डालेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, तो सब्सक्राइब बटन के बगल ही होता है एक बेल आइकॉन का चिन्ह होता है, उसको आप टच कर लेंगे तो जिससे ये होगा हमेशा आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। दूसरी बात, आज का ध्येय वाक्य साथियों, सुबह सुबह मैं आपके लिए ध्येय वाक्य पहुंचा दिया करूंगा आप डेली। तो जानते हैं आप लोग, मंजिल के गम में आपको कभी रोने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप बहुत परेशान हैं अपने सिलेक्शन के लिए, बहुत परेशान हैं अपने भविष्य की व्यवस्थाओं के लिए, तो रोने से चीज़ें होने वाली नहीं है। क्यों? क्योंकि पहली चीज़, एक चीज़ तो आपको मिल नहीं रही है, और दूसरी आपके रोने की वजह से क्या हो जाएगी, यानी हौसले टूट जाते हैं अक्सर किस चीज़ से, उदास रहने की वजह से। साथियों मैं पढ़ दूं आपसे कि मंजिलों के गम में रोने से मंजिलें नहीं मिलती, मंजिलों के गम में रोने से मंजिलें नहीं मिलती, हौसले टूट जाते हैं अक्सर उदास रहने से। ठीक बात है ना? तो मैंने कहा पहली चीज, आपको अगर तैयारी करनी है, आपको कोई सफलता लेनी, पहली चीज तो आप पूरे मोटिवेटेड रहिए, पूरे खुश रहिए, मस्त मन से रहिए। क्यों? क्योंकि वाकिफ कहाँ जमाना हमारी उड़ान से, अपने उस बुरे मन से यानी उदास मन से आप इस डायलॉग को आप कहिए, एकदम चैलेंज करिए कि वाकिफ कहाँ जमाना हमारी उड़ान से मेरे उदास मन, और वे और थे जो हार गए आसमान से। ठीक बात है ना? स्टार्ट करते हैं साथियों आज को सेशन को।
अब देखिए ये बात कर रहा है कांग्रेस के कराची अधिवेशन से। उससे पहले मैं कुछ अधिवेशन की बात कर लूं जो आपके कांग्रेस के अधिवेशन है जो बड़े इंपॉर्टेंट है। यहां आप बात करें किसकी, 1931 में जो अधिवेशन हो रहा है कांग्रेस का वो कहां हो रहा है, कराची में हो रहा है। ये तो आप पढ़ लिए, अभी पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन जो बीते आपके हुए हैं उनके विषय में बात करूं तो सारे लोग मेरे साथ बने रहिएगा, ठीक बात है ना। बहुत बहुत बधाई आप सब लोगों को कि अपने चैनल पर 1415 यानी 1400 की संख्या पार करके हम लोग 15 की 100 की तरफ यात्रा में हैं और रोज नए नए विद्यार्थी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए कहा करिए, लेकिन विशेष करके केवल उनसे कहा करिए जो विद्यार्थी मंडल से होंगे, ठीक बात है ना। कोई ऐसी आवश्यकता नहीं है कि बहुत बड़ी संख्या हो जाए सब्सक्राइबर की और वे विद्यार्थी वर्ग के हों तभी खुशी होगी, ठीक बात है ना। तो मैंने कहा ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को ये बताया करिए कि आप चैनल पर आइए और रोज़ मेरे साथ क्या करिए, टेस्ट को सॉल्व करिए और देखिए कितना तैयार है हमको, ठीक बात है ना। चलिए साथियों यहाँ देखिए कांग्रेस के विषय में अगर अधिवेशन की बात करें तो मेरे साथ आप इसे पढ़ लीजिएगा, क्योंकि सामने आप यूपीपी का एग्जाम, एसएससी जीडी का एग्जाम, आरओ आरओ जो भी यूपीपीसीएस देने जा रहे हैं आप, उसके विषय में पहला नाम लिखा हुआ है क्या, अधिवेशन की। सर अगर क्रम से बात करें तो कांग्रेस का सबसे पहला अधिवेशन कब होगा, एक सेकंड यहां बात करेंगे सर कांग्रेस के विषय में, तो यहां अधिवेशनों की सूची पूरी आपको दी गई है। यानी पहला अधिवेशन हो रहा है अठारह सौ पचासी में बंबई में, अध्यक्षता कर रहे हैं व्योमेश चंद्र बनर्जी, इसमें बहत्तर प्रतिनिधि उपस्थित हुए। जबकि दूसरे क्रम पे जब आ रहे हैं तो दूसरा हो रहा है छियासी में। देखिए सारे क्रम से हो रहे हैं, एक क्रम में आपको दिया गया है तो आप इतना जाने रहिए। पहला वाला कहाँ हुआ, बंबई में, दूसरा वाला कहाँ हुआ, कलकत्ता में, तीसरा वाला मद्रास में, चौथा इलाहाबाद में, पांचवा बंबई और छठा कलकत्ता। अठारह सौ पचासी से लेकर नब्बे तक वाला तो एक क्रम में आप रटे रहिए, आपको कुछ और करने की आवश्यकता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि ये तो पहले अध्यक्ष हुए। इसके बाद में ये कैसे हो रहे हैं, पारसी अध्यक्ष हो रहे हैं, ये मुस्लिम अध्यक्ष हो रहे हैं, ये यूरोपीय अध्यक्ष हो रहे हैं पहले। यानी कहने का अर्थ है अलग अलग तरीके से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि बताइए भारत के पहले यूरोपीय अध्यक्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन बने थे, या पारसी धर्म से कौन अध्यक्ष बने थे पहले, या मुस्लिम धर्म से अध्यक्ष बनने वाले पहले व्यक्ति। अगला फिर विलियम वेडरबर्न का नाम आया, फिर फिरोज शाह मेहता। यानी ये आप स्टार्ट का याद करे रहिएगा, अठारह सौ नब्बे तक का एक क्रम में रटे रहिए आप लोग। यहाँ बात करते हैं किसकी, तो पहला मुस्लिम अध्यक्ष और पहला अंग्रेज, और जबकि पहले वाले की पूछता है सबसे पहले अठारह सौ पचासी में कि बहत्तर प्रतिनिधि शामिल हुए थे। मैंने कहा आज का जो नोट्स बना रहे हैं उसमें बेसिक शॉर्ट शॉर्ट में ये चीजें किनारे किनारे आप नोट कर लीजिएगा। पचासी का मैंने कहा इस तरह मत नोट करिएगा, एक लाइन में कतई मत नोट करिएगा, आप पचासी डालिए तब लिखिएगा कलकत्ता और व्योमेश चंद्र बनर्जी, ठीक बात है ना। इस लाइन की तरह जैसे जो बेसिक रूल आपको दिए गए हैं उस तरह से नहीं, आप अपनी तरह से उसको समझने का प्रयास करिए कि कैसे आसानी से आप समझ सकते हैं, ठीक बात है ना। यहां आते हैं साथियों, नीचे आएंगे आप तो यहाँ बात करा है एक व्यक्ति जिसका नाम था दादा भाई नौरोजी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। लाहौर में अधिवेशन हो रहा है अठारह सौ तिरानवे में, जब दादा भाई नौरोजी अध्यक्षता फिर से कर रहे हैं। यहाँ इससे पहले उन्होंने देखा छियासी में भी अध्यक्षता कर रहे थे। यहाँ देखिएगा आगे आगे सुरेंद्र नाथ बनर्जी के विषय में पंचानवे का है। फिर रहीमतुल्ला सयानी, ये क्वेश्चन आपके लिए पूछा जा सकता है। धन निष्कासन सिद्धांत जो था इसी को स्वीकार किया गया था इसमें, और रहीमतुल्ला सयानी नाम के व्यक्ति जो रहे कलकत्ता के अधिवेशन छियानबे में, बारहवां अधिवेशन था, और ये सेकेंड मुस्लिम अध्यक्ष बन रहे किसके, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। ठीक बात है ना। और नीचे आते हैं तो और सारे जरूरी नहीं, लेकिन यहाँ आइए आप, यहाँ लिखा हुआ है किसका, 1905 पे आ जाइए। यहाँ आप रटे रहिए उन्नीस सौ, ये 1905 से लेकर 1905, 1906, 1907, 1908 और 1909। यहाँ मैंने कहा है गोखले जी का नाम मैंने बताया था, बनारस में हो रहा है यह अधिवेशन, कलकत्ता में दादा भाई नौरोजी, सूरत वाला रास बिहारी बोस, मद्रास वाला रास बिहारी बोस। अब देखिए यहाँ ये जो बगल के कंटेंट है ये आपके लिए जरूरी हो रहा है कि 1905 में बंगाल का विभाजन हो रहा है, 6 में स्वराज का पहली बार उल्लेख किया था किसने, दादा भाई नौरोजी जी ने। याद होगा मैंने आपको चर्चा की थी कि एक सत्यार्थ प्रकाश नाम की पुस्तक है किसकी, स्वामी दयानंद सरस्वती जी की, आर्य समाज की, उसी में उन्होंने स्वराज का उल्लेख पहली बार किया था। और यहाँ पहली बार उल्लेख कर रहे हैं कहाँ पर, कांग्रेस के अधिवेशन में आकर दादा भाई नौरोजी, उसी से प्रेरित होकर। कांग्रेस का पहली बार विभाजन कब हुआ, तो आप सब लोग जानते हैं 1907 में सूरत के अधिवेशन में, जब रास बिहारी बोस जी अध्यक्ष थे। जबकि कांग्रेस के लिए एक संविधान की बात कब आई, 1908 के मद्रास अधिवेशन में। ठीक बात है ना। और नीचे आते हैं तो कई सारे आपको नाम मिल जाएंगे, जैसे यहां आप देखिए, एक सेकेंड, यहां आप आइए नीचे तो यहां एक नाम मिल रहा है 1916 वाला, जब लखनऊ समझौता हो रहा है, लखनऊ वाला समझौता आप सबको याद होगा, तो 1916 वाला लखनऊ वाला ये 32 क्रम का अधिवेशन था, अंबिका चरण मजूमदार। मैंने कहा कई बार आपसे पूछा जाता है कि बताइए जब गरम और नल, नरम दल के बीच में समझौता हुआ, मुस्लिम लीग के बीच में जब समझौता हो रहा है, तो पूछ रहा था कि इस समय अध्यक्ष कौन था, तो अंबिका चरण मजूमदार। अब इसके बाद जस्ट सो सत्रह जैसे सोलह पार हुआ यानी लखनऊ समझौता हुआ, इसके तुरंत बाद आपके पास आ जा रहा है कौन सा, पहली महिला अध्यक्ष बन रही है, लेकिन ये विदेशी महिला अध्यक्ष हैं, और कहाँ के अधिवेशन में, कलकत्ता के एनी बेसेंट। ठीक बात है ना। और नीचे आइए, नीचे जब आएंगे यानी जब गरम नरम दल वालों का ने क्या किया, यानी उसके नरम दल वालों का एस एन बनर्जी त्यागपत्र दे रहे हैं, तो दिल्ली अधिवेशन मदन मोहन मालवीय का। अच्छा देखिए, मैंने कहा साथियों ये जो सूची मिली है आप इसको एक बेसिक सरसरी निगाह से आप लोग देख लीजिएगा, ठीक बात है ना। इस पे मैं रोज चर्चा करूंगा बीच बीच में आपसे, और इससे क्वेश्चन भी मैं आपको, मैंने कहा टेलीग्राम पे आज या कल का सेशन जो होगा, यानी टेलीग्राम चैनल पे कल दिन का मैं समय आपको बता दे रहा हूं, कल दिन में मुझे लगता है संभवतः जो भी समय हो इसका पहले आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे या टेलीग्राम पे कर दिया जाएगा। कल आपको कांग्रेस के अधिवेशन से ही क्विज कराई जाएगी या प्रश्नोत्तरी होगी, आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। आप तैयार रहिएगा कल के लिए कांग्रेस अधिवेशन पे ही, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ एक एक मैं बोलूंगा तो उसमें ऊब जाएंगे, आपका हो भी नहीं पाएगा, ठीक बात है ना। तो आप इसको पढ़े रहिए एक बार और सारे चीज़ें आप तैयार करे रहिए, खास करके ये साइड साइड वाले जहां जहां ये चीज़ें लिखी हुई हैं कि स्वतंत्रता प्राप्ति के समय अध्यक्ष जे बी कृपलानी और राजेंद्र प्रसाद, पहली बार गांव में अधिवेशन फैजपुर में हुआ था ना, जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष। बोस जी का त्यागपत्र कब हो रहा है? उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी अधिवेशन में हो रहा है, ना कि त्रिपुरा है ये। व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रस्ताव आजाद साहब के समय में आया, ठीक बात। ऐसे ऐसे करके कई नाम आपको मिलेंगे, ठीक है ना साथियों। आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज वाला हम लोग पढ़ने का काम करेंगे। उससे पहले आप सभी साथी एक बार वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आप लोगों का नाम ले लेता हूं, ठीक बात है ना। चलिए मुझको पाँच दस सेकेंड का मौका दीजिए आप। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए बहुत बढ़िया साथियों। तो कराची अधिवेशन की बात हो रही, उससे पहले अबू नंदिनी, मैंने कहा <laughs> कई विद्यार्थी ऐसे हैं जिनके विषय में ये हुआ कि सर आप तो रोल नंबर रखा दिए, अबू नंदिनी रोल नंबर एक, रोल नंबर दो, ठीक बात, परेशान मत होइए, एक दिन ऐसा भी आएगा जितने विद्यार्थी मुझे संपर्क में नहीं है, दिक्कत ये रहती है नए विद्यार्थियों के साथ। अगर नए विद्यार्थी हैं या रेगुलर सेशन में आप नहीं रहते हैं तो आप पहला काम तो आप अपने अपना कॉन्टैक्ट नंबर यही है आठ नौ सत्तावन छियासी पैंसठ और इकतीस, इस पर आप मैसेज कर दिया करिए अपना, जिससे ये हो जाए आप भी एक प्रकार से नियमित विद्यार्थी और खास करके मेरी नज़र वाले विद्यार्थी हो जाएं, मेरी नज़र में आप रहें, ठीक बात है ना। चलिए तो ये आप याद कर लीजिए आठ नौ सत्तावन छियासी पैंसठ इकतीस, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं साथियों। यहाँ लिखा है गांधी जी और इरविन के बीच में, यानी वायसराय इरविन के बीच में जो दिल्ली में समझौता हो रहा है, याद होगा, मैं पूछ लूं आपसे कि बताइए कब हुआ था, तो आप सारे लोग बता देंगे कि फरवरी 1931 से सर स्टार्ट हुआ था और 5 मार्च 1931 को ये साइन हुआ था। इस पे लगभग पांच प्रस्ताव पर स्वीकृति मिली थी, जिसमें तमाम प्रकार की ऐसी बातें भी आई थी कि जो लोगों ने अहिंसा गतिविधि के साथ जेल में जो बंद हैं उनको छोड़ दिया जाएगा ना। तो दिल्ली में समझौता इनका हो गया। मंजूरी देने के लिए क्या हो रहा है, पटेल साहब की अध्यक्षता में अध्यक्षता में 29 से 31 मार्च 1931 को कांग्रेस में कराची में अधिवेशन। तो पहला प्रश्न कि कांग्रेस का कराची अधिवेशन तो 1931 में हुआ और उसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। याद करे रहिएगा, वल्लभ भाई पटेल जी वही व्यक्ति हैं जिनको बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व करने के लिए इनको सरदार की उपाधि दी गई थी, ठीक बात है ना। यहां आइए आगे, इसी अधिवेशन में पहली बार कांग्रेस ने मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों से संबंध प्रस्ताव पारित किए। इसी अधिवेशन में कुछ लोगों का विरोध करने पर गांधी जी ने कहा कि गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद नहीं। पूछा जा सकता है आपसे किस अधिवेशन में गांधी जी ने ये बात कही थी है ना? किस अधिवेशन के समय में गांधी जी ने बात कही थी कि गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद नहीं? तो आप याद कर रहे हैं सर, कराची का अधिवेशन था जिसमें अध्यक्षता कर रहे हैं कौन? उनका नाम था सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक बात है ना? आगे आइए। लिखा हुआ यह पहला अवसर था जब पूर्ण स्वराज को कांग्रेस द्वारा परिभाषित किया गया। यानी इससे पहले आपको याद होगा अठारह सौ छियानबे में स्वराज शब्द पहली बार उल्लेख हो रहा है दादा भाई नौरोजी के द्वारा। ठीक बात है ना? रहीमतुल्ला सयानी जी की अध्यक्षता में। आपने आगे पढ़ा उन्नीस सौ उनतीस में जब अधिवेशन हो रहा है तो पूर्ण स्वराज की घोषणा हो रही है, यह भी आप पढ़ लिए। लेकिन पूर्ण स्वराज को पहली बार कांग्रेस द्वारा जो परिभाषित किया गया, ये किया गया है आपका कौन से अधिवेशन में? इसी कराची अधिवेशन में सरदार साहब की अध्यक्षता में। इकतीस की बात कर रहा है, कांग्रेस का जो कराची अधिवेशन है उसमें पारित क्या हुआ? मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प पंडित नेहरू ने प्रारूपित किया और एम एन राय ने इसमें सहयोगी की भूमिका। अब देखिए एम एन रॉय का नाम आ गया। मैंने कहा था एम एन रॉय नाम के व्यक्ति हैं, वर्ष 1925 में एक संस्था बना रहे हैं जिसका नाम है इंडियन कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ये बना रहे हैं, तो इसके संस्थापक हो रहे हैं। और याद होगा अंतर्राष्ट्रीय कम्युनिस्ट, इंटरनेशनल कम्युनिस्ट में शामिल होने वाले भी, यानी में पहुंचने वाले भी, लेनिन ने जो कम्युनिस्ट की पार्टी की संस्था बना संस्था जो बनाई थी उसमें शामिल होने वाले भी भारत की तरफ से पहले व्यक्ति यही थे, एम एन रॉय। ठीक बात है ना? मानवेंद्र नाथ राय इनका पूरा नाम रहा है। मैंने फिर कहा ये सब जो मैं बोल रहा हूँ ये मैं आपकी तरह ही, मैं भी पिछले वाले सेशन से ही बोल रहा हूँ, तमाम कुछ चीज़ें मुझे याद हैं तो मैं आपको बोल रहा हूँ। तो मैंने कहा फिर आपसे कि अगर आपने पिछले सेशन नहीं देखे हैं तो आप परी, पूरी ईमानदारी के साथ दिन में जब भी चाहें चुपचाप कहीं कोई लाइब्रेरी जाता हो कोई आपके साथ का, आप उसके साथ चले जाइए, रोज़ मत जाइए लेकिन उसके साथ चले जाइए, जाके सारे पिछले वीडियो वहाँ पर जाके डाउनलोड कर लीजिए। ठीक बात है। अब वो वीडियो हो गया आपका सुरक्षित, घर पे आइए, अब आपके पास सुरक्षित रहेगा, आपको डाटा की आवश्यकता नहीं है, जब चाहें आप तब उसे देख सकते हैं। ठीक बात ना? अच्छा, दूसरी बात, उसे जब देखे रहेंगे तब आप नए वाले सेशन में पढ़ने में आपका मन भी रहेगा। ठीक बात है ना? तो यहाँ आगे लिखा है सुभाष चंद्र बोस जी ने ही कराची, ये कांग्रेस का जो कराची अधिवेशन हो रहा है उन्नीस सौ इकतीस का, महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान के लिए क्या किया कि पराकाष्ठा माना, यानी कहा कि ये अधिवेशन जो है महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना। किसने? सुभाष चंद्र बोस जी ने। पूछा जा सकता है कि किसने महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना, ठीक है ना, इस कराची अधिवेशन को, तो सुभाष चंद्र बोस जी ने। याद होगा सुभाष चंद्र बोस जी के विषय में मैंने बताया था, इन्होंने 1938 में हरिपुरा और उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी, यानी त्रिपुरी वाले में क्या कर दे रहे हैं, ये त्यागपत्र दे दिए अपने पत्र से। लेकिन अट्ठा उन्नीस सौ अड़तीस में हरिपुरा वाले अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस जी ने। मैंने बहुत प्रश्न आपको बताए हैं, अबू, नंदिनी, विवेक जी, विकास जी, प्रदीप पांडे, ठीक बात है ना, बाकी अलका, साक्षी, शिखा वर्मा, ठीक है, रितु, जूही पांडे और खुशबू पांडे, मोदी जी, विकास, दिव्यांशु जी, मनी, माही, मनीष जी, ये जितने लोग देख रहे हैं, मैंने कहा जिन साथियों को मैं नाम नहीं बोलता हूँ, आपको क्या करना है, आपको उसी व्हाट्सअप नंबर पे आपको मैसेज कर देना है। क्यों? क्योंकि कई नए विद्यार्थी होते हैं, आप रेगुलर, जैसे जो लोग रेगुलर आते हैं उनका नाम तो मुझे रटा हुआ है, मैं बोल देता हूं, लेकिन जो रेगुलर नहीं आते हैं उनके साथ समस्या रहती है। आज वाले सेशन में आए तब तक चीज़ें बीत गई, ठीक बात है ना। तो मैं चाहूँगा आप रेगुलर आइए, रेगुलर आएंगे और नहीं भी आ रहे हैं तो आप मुझे मैसेज कर दीजिए, जिससे ये रहे कि मेरे ध्यान में हो जाए हाँ आज वाले सेशन में आप ठीक थे आप, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं साथियों, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं है, चार पांच क्वेश्चन मुझे लगता है गिन के हैं, तो सारे साथी लगातार देने का काम करिएगा। लिखा हुआ है पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन का सभापतित्व किया था? जे एम सेनगुप्त, वल्लभ भाई पटेल, सर जवाहरलाल नेहरू जी या फिर एस सी बोस। उत्तर दीजिएगा सारे लोग, इसका क्या हो जाएगा। पूछ रहा है किसने कराची के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, सारे लोग बताइए भाई इसका उत्तर। चलिए तो आप सब बताएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा सर इन्हीं व्यक्ति का नाम जिनका नाम था जवाहरलाल सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। मैंने कहा ये कराची में जो अधिवेशन हुआ था ये हुआ था कब? तो 29 से लेकर के 31 मार्च के बीच में हुआ था, और ये हुआ था, हाँ 29 से 31 मार्च तक, और 1931 में हुआ था। मैंने कहा रटे रहिएगा, इसको जोड़ लीजिएगा। कैसे? आप मार्च की बात कर रहे हैं अगर, तो याद करिए सर फरवरी 1931 से लेकर के मार्च 5 मार्च 1931 तक अधिवेशन हुआ था। कौन सा? गांधी जी का इरविन के साथ समझौता हुआ था, दिल्ली समझौता हुआ था। और इसी मार्च की बात है जब 29 से लेकर 31 मार्च तक के बीच में क्या हो रहा है, कराची अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता कर रहे हैं सरदार साहब, ठीक बात है ना, वल्लभ भाई पटेल जी, ठीक है। मैंने कहा ये छोटे छोटे कंटेंट जो हैं इन्हें आप सारे लोग जोड़ते रहिएगा। और आज का शॉर्ट नोट और प्रभावशाली, यानी शॉर्ट नोट में आप क्या, आपको क्या करना है, रोज शॉर्ट नोट में जो बनवा रहा हूं आपसे, ये मैं ये नहीं चाहता हूं कि आप बहुत बड़ा कूड़ा कचरा इकट्ठा कर लीजिए, बहुत बड़ी भीड़ इकट्ठा कर लीजिए। बेसिक बात, यानी कि आपको केवल बेसिक बेसिक बातें आपको नोट करनी है छोटे छोटे शब्दों में, क्योंकि आपके पास बुक तो है ही है, आपकी आवश्यकता यहाँ शॉर्ट नोट की है, जितना आप यहाँ पढ़े हैं उसको आप कैसे रिवीजन कर सकते हैं, तो वो रिवीजन उसी शॉर्ट नोट से कर सकते हैं, ना कि आप उसमें पूरी कहानी लिख डालिए। तो मैं खुश खुशी मुझे तभी मिलेगी जब आप शॉर्ट नोट शॉर्ट नोट की तरह लिखें, ठीक बात है, ना कि कहानी की तरह लिखें, ठीक है ना। तो बहुत मत लिखिए आप लोग, ठीक है ना, छोटे छोटे कंटेंट छोटे छोटे शब्दों में। देखिए गांधी इरविन के विषय में बात आ गई, यानी इरविन गांधी समझौता दिल्ली में हो रहा है, इसी मंजूरी देने के लिए क्या हो रही है, यानी इस समझौते को मंजूरी देने के लिए ये किया गया था आपका कौन सा, कराची अधिवेशन पटेल साहब की अध्यक्षता में।
पहली बार कांग्रेस ने मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों को संबंध से संबंध प्रस्ताव पारित किया। इसी में गांधी जी ने कहा था गांधी मर सकता है लेकिन गांधी वाद नहीं, ठीक बात है ना। इसमें पहली बार गांधी जी ने पूर्ण स्वराज को परिभाषित भी किया था। ये कुछ कंटेंट आपको देखिए, मैंने कहा चार पांच शब्द छह मिल गए, बस इसी को आपको नोट करना है। अगले पे आइए, 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन के लिए, जिसकी अध्यक्षता सरदार पटेल पटेल कर रहे थे, किसने मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प प्रारूपित किया था? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या फिर बी आर अंबेडकर। उत्तर दीजिएगा सारे लोग, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। बड़ा आसान प्रश्न है, व्याख्या में आप इससे पहले इनका नाम पढ़ भी चुके हैं, आप सबको याद होगा किस व्यक्ति का नाम, इनका नाम था पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। यानी जवाहरलाल नेहरू जी ने ही किसके विषय में, इन्होंने ही मूल अधिकारों और आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प जो प्रारूपित किया था 1931 के कराची अधिवेशन में पटेल साहब की अध्यक्षता में, वो यही व्यक्ति थे जवाहरलाल नेहरू जी। आई बात ध्यान में। इनसे अगर आप जोड़ते हैं तो इनसे उन्नीस सौ उनतीस का नाम याद होगा आपको, उन्नीस सौ उनतीस का नाम याद होगा। और उन्नीस सौ उनतीस में याद होगा इन्होंने क्या किया था, इन्होंने तिरंगा फहराया था, याद होगा। रावी नदी के तट पर ये क्या कर रहे हैं, ये तिरंगा फहरा रहे हैं, तिरंगा फहरा रहे हैं, जिसमें तिरंगे के बीच में अशोक चक्र यानी चक्र की जगह क्या था, वो था आपका चरखे का चिन्ह। याद होगा आपको 31 दिसंबर था और 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की मध्य रात्रि को रावी नदी का तट है और जगह कौन सी है, लाहौर, जिसमें पहली बार क्या हो रहा है, तिरंगा फहरा रहे हैं ये व्यक्ति कौन, सो इनका नाम था जवाहरलाल नेहरू जी। चलिए अगर आपको याद है तो आप बताइए, एक व्यक्ति हैं जिनके मैडम है, इनका मैडम भीकाजी कामा, कमेंट बॉक्स में लिखिए भीकाजी कामा ने पहला बताना है किस वर्ष में झंडा फहराया था विदेश में, और बताना है देश कौन सा, यानी किस किस देश में बाहर के इन्होंने और किस वर्ष में झंडा फहराया था, यानी भारत के बाहर झंडा फहराने वाली भारत का पहली महिला हो रही मैडम भीकाजी कामा, तो वो किस वर्ष में और किस देश में इन्होंने किया, बताइए सारे लोग इसका उत्तर। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ लिखा है, ठीक है ना, लिखा हुआ है, एक सेकेंड भाई, लिखा हुआ है निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना गया? पीसीएस के एग्जाम का क्वेश्चन है, उत्तर देना है एससी बोस, पट्टाभी सीतारमैया, सरदार वल्लभ भाई पटेल या फिर सरदार किशन सिंह। उत्तर देना है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? आप सब लोग जानते हैं, इसका उत्तर बता भी ले जा रहे हैं सर, मैंने व्याख्या में भी कुछ देर पहले पढ़ा था। कराची अधिवेशन 1931 की बात कर रहा है, तो गांधी जी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा किसने माना था?
एस सी बोस यानी सुभाष चंद्र बोस जी ने। ठीक बात है ना? याद होगा ये सुभाष चंद्र बोस जी जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1938 में अध्यक्ष बने थे तो इन्हीं पट्टाभी सीतारमैया को हरा करके इन्होंने क्या किया था, ये उन्नीस ये कौन सा 1938 के अधिवेशन में जो हरिपुरा वाला अधिवेशन हुआ था इसके अध्यक्ष बने थे। कौन? सुभाष चंद्र बोस जी। ठीक बात है ना। सुभाष चंद्र बोस जी के विषय में और बताऊं तो इन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस में एक संस्था बनाई जिसका नाम क्या था, फॉरवर्ड ब्लॉक, याद है आपको। जबकि 1942 में एक संस्था हुई जिसका नाम है आजाद हिंद फौज, इसमें ये जुड़े थे 1943 में। ठीक बात है ना। जबकि ये जो संस्था आजाद हिंद फौज 1942 में बनी थी, इसको कैप्टन मोहन सिंह और सोहन सिंह भाकना, यानी कैप्टन मोहन सिंह का नाम आपको लाल, कैप्टन मोहन सिंह और किसका नाम आएगा, तो इनका नाम आएगा कैप्टन मोहन सिंह का नाम किससे, तो इसके क्या नाम से, आज़ाद हिंद फौज से। इन्हीं के साथ एक व्यक्ति थे जिनका नाम था रास बिहारी बोस। ठीक बात है ना। तो ये क्वेश्चन आपका हो रहा है सुभाष चंद्र बोस जी से। जबकि सरदार किशन सिंह का नाम सुनेंगे तो ये मुझे लगता है ये चाचा थे किसके, सरदार भगत सिंह जी के। ठीक बात है ना। पटेल साहब को आप जानते ही हैं, इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय एकता दिवस भारत में। अगला क्वेश्चन, भारतीय स्वाधीनता संघर्ष से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को सुनके सही। देखिए ये क्वेश्चन कूट वाले क्वेश्चन आपके आरओ स्तर की एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो अगर आप देने जा रहे हैं तो जानते भी होंगे इसके विषय में। पहले पूछ रहा है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन पहले हुआ, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन पहले हुआ, कि भगत सिंह को पहले फांसी दी गई, या पहले गांधी इरविन समझौता। कूट में पूछ रहा है, ऐसे इसको क्रम में लिखाना है। उत्तर दीजिएगा कौन सा होगा, ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा। उत्तर दीजिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ और दस। सारे लोग इसका उत्तर दीजिएगा भाई, क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया, जल्दी दीजिए आप लोग, जल्दी बताइए। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, मैं बता देता हूं। इसका उत्तर हो जाएगा आपका ये सी वाला, यानी आप कहेंगे सबसे पहले गांधी इरविन समझौता हुआ, फिर आप कहेंगे भगत सिंह को फांसी दी गई तेईस मार्च को, फिर आप कहेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन हो, उसका बाद में गोलमेज सम्मेलन। साथियों कल का जो टॉपिक आप इसके बाद पढ़ेंगे उसमें हम लोग गोलमेज सम्मेलन यानी तीनों गोलमेज सम्मेलन कल के टॉपिक में हम लोग क्लियर कर लेंगे, तो आपका गोलमेज सम्मेलन का भी क्वेश्चन कवर हो जाएगा। मैंने कहा आपका यूपीपी का एग्जाम है या जो भी एग्जाम है, मुझे लगता है अगर आपका यूपी पीसीएस या आरओ स्तर का भी एग्जाम है तो आप उससे पहले आधुनिक भारत मुझे लगता है कंप्लीट कर ले जाएंगे, ईश्वर का आशीर्वाद रहा ऐसे ही। तो ठीक बात है ना। यहाँ आते हैं व्याख्या पे, देखिए यहाँ लिखा हुआ तमाम बातें, यहाँ लिखा हुआ है इसके विषय में, मेरे साथ देखिए आप लोग, लिखा हुआ है यहाँ गांधी इरविन समझौता हो रहा है कब, तो ये हो रहा है पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को साइन कर रहे हैं दोनों लोग। भगत सिंह जी को फांसी दी गई थी लाहौर षड्यंत्र कांड में इन तीनों लोगों को तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। कराची में जो अधिवेशन हो रहा है उनतीस से इकतीस मार्च के बीच में हो रहा है कराची में। ठीक बात है ना। अगले पे आते हैं, अगला लिखा है गोलमेज सम्मेलन की बात कर रहा है, तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन दूसरा सत्र सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को प्रारंभ हुआ था। ठीक बात है ना। तो इसका अर्थ होगा वही वाला क्रम। अब ये जो चार पांच कंटेंट आप देख रहे हैं इसको अपने शॉर्ट नोट में ही कहीं नोट कर लीजिए, ताकि आपके पास जब तक गोलमेज सम्मेलन पढ़े तब तक आपको बेसिक जानकारी गोलमेज सम्मेलन की हो जाए। आगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को पढ़िए। तो लिखा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन पहले हुआ, या पूछ रहा है राजगुरु को फांसी दी गई, या फिर गांधी इरविन समझौता। तो बड़ा आसान प्रश्न मुझे लगता है बता ले जाएंगे। कौन सा हो जाएगा इसका, ए बी सी या डी? उत्तर दीजिए। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। इसका उत्तर क्या हो जाएगा भाई, सारे लोग बताइए इसका उत्तर क्या हो जाएगा, जल्दी बताओ। बहुत आसान प्रश्न बता ले जाएंगे इसका। तो इसका हो जाएगा आपका कौन सा, इसका सारे लोग जानिएगा मुझे लगता है सबसे, हाँ सबसे पहले गांधी इरविन समझौता हुआ, फिर अब राजगुरु, यही आपका जब भगत सिंह को दी गई तब राजगुरु जी को भी दी गई, और उसके बाद हुआ था कौन सा, कराची अधिवेशन। अभी व्याख्या में आपने कुछ देर पहले इसके विषय में पढ़ा था। अगला आज के सेशन का साथियों ये अंतिम प्रश्न हो सकता है, तो आप बताइए, लिखा है भारतीय स्वाधीनता संग्राम से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करना है। गांधी इरविन समझौता पहले हुआ, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन, भगत सिंह जी को फांसी और पूना समझौता। पूछ रहा है पहले, यानी क्रम बताना है, पहले बाद में कौन हुआ। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। साथियों अब भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, मैंने कहा लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक क्या बताता है, आपकी उपस्थिति बात की बताता है। क्योंकि कई साथी आते हैं, बाईस बाईस लोग, तेईस तेईस लोग आते हैं चले जाते हैं, लेकिन मेन समस्या ये रहती है कि आपका वो लाइक जो होता है वो बताता है कि आपको सेशन अच्छा लगा या नहीं लगा, और दूसरा आप सेशन में उपस्थित थे या नहीं थे। क्योंकि कई विद्यार्थी, मैं रोज कहता हूं कि आप सेशन समाप्त होने के बाद अपना कमेंट सेक्शन में आप आज का क्वेश्चन ऑफ द डे लिख दिया करिए, लेकिन आप लिखते नहीं हैं। ठीक बात है ना। कई लोग, बाकी बहुत विद्यार्थी लिखते भी हैं, लेकिन कई ऐसे होते हैं जो नहीं लिखते हैं। तो मैंने कहा अगर नहीं लिखते हैं तो लिख दिया करिए और अपना लाइक कर दिया, तो जिससे ये रहेगा मेरे ध्यान में हो जाएगा इतने लोग बड़े मोटिवेटेड टाइप के थे, वो लोग जुड़े थे। इस समय आप रोज़ वीडियो भी देख रहे होंगे अपना, जो लोग विद्यार्थी नोट्स बनाते हैं उनका कंटेंट इकट्ठा हो रहा है, उनका वीडियो भी एक एडिट हो जाता है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा साथियों आज वाले का, लास्ट प्रश्न का हो जाएगा आपका उत्तर, आपका ऑप्शन कौन सा, डी वाला, यानी एक तीन दो चार, यानी पहले गांधी इरविन समझौता हुआ, उसके बाद में आप कहेंगे भगत सिंह जी को फांसी दी गई, फिर आपका हो गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ, और लास्ट में पूना समझौता। अभी पूना पैक्ट आप पढ़ेंगे तो ये आप आ जाइए, इसको आप अपने शॉर्ट नोट में नोट कर लीजिएगा कि सर पाँच मार्च 1931 है जब इन लोगों के बीच में साइन हुआ, इसको दिल्ली समझौते के नाम से जाना जाता है। भगत सिंह जी को फांसी दी गई थी सतलुज के तट पर तेईस मार्च 1931 को। यहाँ कराची अधिवेशन जो हुआ उनतीस से इकतीस मार्च 1931 को हुआ, और पूना समझौता, पूना पैक्ट जो हुआ था चौबीस चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को हुआ था। ठीक है ना। ये चारों कंटेंट अभी तुरंत आप लोग नोट कर लीजिएगा, जिससे ये होगा आपको, आप सबको आसानी होने वाली है। इससे आगे जो कंटेंट आएंगे उसमें आप सारी चीज़ों को जोड़ते रह जाएंगे। ठीक बात है ना साथियों। मैं कह रहा हूं सेशन के बाद किसी भी आप में से एक विद्यार्थी के पास फोन जा सकता है, आज सेशन से जुड़ा हुआ प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, तो मैंने कहा तैयार रहिएगा। कल का सेशन जो होगा साथियों उसका टॉपिक गोलमेज सम्मेलन मैंने बताया है वो है, और गोलमेज सम्मेलन से संबंधित आप लोग प्रश्न पढ़े रहिएगा। अगर आप कोचिंग में अपने नोट्स पढ़े तैयार है आप, मतलब लिखाया गया आपको, तो वो भी पढ़ लीजिएगा, जिससे आपको बेसिक जानकारी इसके विषय में रहे। आज के सेशन का साथियों मैं डाल दूं यहाँ पर, एक सेकेंड, आज के सेशन का साथियों क्वेश्चन ऑफ द डे है, क्वेश्चन ऑफ द डे, ये आपको उत्तर देना है सर। कौन सा, यानी कांग्रेस के विषय में आपको उत्तर देना है। यहाँ कांग्रेस के विषय में आपको बताना है कांग्रेस का, यहाँ कांग्रेस के विषय में बताना है आपको कराची अधिवेशन, आपको बताना है कब हुआ, डेट आपको पूरी बतानी है। मैंने कहा ये नहीं केवल आप तिथि वर्ष वर्ष लिखिएगा, सारा लिखिएगा, कब हुआ और कहाँ हुआ, और तीसरा अध्यक्ष कौन रहे, ठीक बात है ना। ये तीनों कंटेंट आपको लिख देना है वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट सेक्शन में, ये कांग्रेस का कराची अधिवेशन कब, कहां और अध्यक्ष कौन रहे, ठीक बात है ना, ये आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में, ठीक बात है ना। साथियों आप सबसे मिलते हैं हम कमेंट सेक्शन में, यानी आज के सेशन के बाद कमेंट सेक्शन में। और दूसरा, अपना शॉर्ट नोट भेजने के लिए तैयार रहिए और बढ़िया व्यवस्थित करके भेजिएगा। और व्हाट्सएप पे मैंने कहा नंबर आप लोग फिर से नोट कर लीजिएगा, आठ नौ सत्तावन छियासी पैंसठ और इकतीस, इसी पे आप अपना नोट्स प्रोवाइड कर, मतलब सेंड कर दीजिएगा मुझे। बाकी आज के लिए साथियों इतना ही। ऐसे चार चौदह सौ पंद्रह सब्सक्राइबर हुए हैं, धीरे धीरे हम लोग पंद्रह सौ की तरफ हैं, ठीक बात है ना। आप सबका स्नेह और प्रेम ऐसे मिलता रहे। नए नए विद्यार्थियों को रोज सेशन के विषय में बताइए, कुछ नहीं तो आप उनको प्रेरित करिए रात नौ बजे सेशन में आने के लिए, ठीक बात है ना। बाकी दिन में अब आज से कल से थोड़ा सा प्रयास ये रहेगा, कई विद्यार्थी कह रहे थे सर कि मेरी एक परीक्षा छूट गई या एक जानकारी नहीं मिल पाई, तो कल से जानकारियों वाला भी सेशन स्टार्ट होगा, आप सबका उसमें भी प्रेम मिलना चाहिए। बाकी मिलते हैं आपसे व्हाट्सएप पे कमेंट सेक्शन में। आपने इतना सहयोग किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, शुभ रात्रि, वंदे मातरम।